अधूरे होंगे तो पूरे होंगे हमारे जितने भी खाब होंगे हमें है भरोसा हमें यकी है हमें एक दिल कामयाब होंगे कर लगाएं की कामयाबी हमें भरोसा है हमें यकी है अधूरे होंगे तो पूरे होंगे हमारे जितने भी खाब होंगे कर दो तो तो अधूरे भी खाब होंगे मारो रहे केशरियो हाजारे कुलरो फूलरे कुलरो फूलरे केशरियन निभ्रम ला लागडे मारो देखे सेरी ओ आधारे गुन्हा खुल दे आधारे गुन्हा खुल दे के सेरी दीपापा दे के सरी ओ आधारे बागा बिड़ो तुर रे तीस्या चाहरे सलाव अलेकुम सलाम जी मेरा नाम जरीना है और ये तीनों मेरे साथ ही है जेम्स दीपक यूस्फ हम दिली से आए है डेली उनिवरस्टी में पढ़ते हैं हमारा ये आखरी साल है और हम यहां सर्वे करेंगी ठीक है जी करलो सर्वे एलाका तुम्हारे सामने पढ़ा है और हम लोगों को तो तुम देखी रही हो आप लोगों को हम कोई तक लीफ नहीं देंगे जी हम सरकारी आद मी नहीं है हम तो अपनी पढ़ाई के लिए सर्वे कर रहे हैं यह बहुत अच्छा जी भरका सर्वे करो और को दिक्का थो तो हमें बताना जी शुक्रिया आप भी अपने बारे में कुछ बताईए बताने वाली बात हो तो बताएं तुम ठेरे दिल्ली वाले वसे यहां तो यही जिन्दगी है जो दिख रही है चीज तो बड़ी मस्त है हूब हूब माधुरी दिच्छी जैसी लग रही है यार तुसपे तो माधुरी का बूस सवार है ऐसे लड़की है बहुत अच्छी एक नहीं तीन-तीन हीरो है उसके सा ठीक कहता है लगते तो हीरोई है लेकिन यार अपने गाउं में क्या करने आए है तू अपना दिल शोटा मत कर तू जा के एक करीब से देख ले अपनी माधुरी को भाई हमारा क्या लेना देना शेहर वाली है शेहर की लड़किया बड़ी नक्चड़ी होती है अंगूरे खटे हैं जादा बगूला बगत बत्मन है लल्चाई नजरों से तो तू भी देख राता उससे वसे मेरा नाम मुहमद अली है और ये करीब में मेरा घर है और ये महर अली है ये असद और ये रामपरी राखी सब अपने ही लोग है हमें आप से मिलकर बहुत खु सब्सक्राइब और ये जल्दी है इसा नहीं होता है अरे असद इनको ले जाओ नाश्ता पानी कराओ और मेरा समान है ये सब्सक्राइब और ये हम भी चलते हैं तुमारे साथ हा मैर चलो मैं आप आप करएं कर अप कर दो को तो इसी तरह के मकानात होते हैं कुछ कच्छ और कुछ पक्याद यहां रहने के लिए कोई होटल पर जडीना बैटी होटल तो भी कनेर के बजार में मिलेंगे यह तो गाओं है वैसे चिंता की कोई बात नहीं है हमारे गरीब खाने कोई होटल समझ लो और आराम सराओं क्यों मैर अली मुहमद अले ठीक क्याता है जो भी इस गाओं में आता है मुहमद अली के घर में ठेरता है इसके घर में सारी सुधाय मौझूद है अच्छा तुम लोग हात्मों दोलो तुम्हें कमरा दिखाया देता हूं और एक बात बोताओ तुम लोग मियां जी के घर का खाना खालोगे अरे यह क्या कह रहे है चाचा हम लोगों में कोई भीद आजा भाई लोग अबना सामान यही रख दो यही रहोगे तुम लोग यही मेरा चोटा सा गरीब खाना है दूर से आयो हात मुदोलो ठक गए होगे आराम कर लो मैं कुछ खाने पीने का बंदबस करता हूं जी ठीक है शुक्रिया सब्सक्राइब देखा तुमने राम पी लड़की कितने शुशील है पड़ी लिखी है ना इसलिए जरा भी दिखावा नहीं है और आई घ्मंड है वह तुम मानो या ना मानो आज के यूग में लड़कियों का पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है और खासकर अपने पैरों पर खड़ा होना अब तुम अपनी बेटी कोशर कोई ले लो पई सच है तुमने उसकी पढ़ाई लिखाई पर जरा भी ध्यान नहीं दिया हरी जरीना से तो कुछ ही कम होगी ठीक है ठीक है तुम घर जाओ मैं भी जरा सुस्तालों अच्छा ठीक है कि अच्छा बाबा दिल्ली वाली वापिस चले गई क्या वो तो रहेंगे सब लेकित तुस्ति उन्के बारे में कैसे बता चलँ सुनो जी आप से जरूरी बात करनी है चली है हाँ हाँ चलो क्या बात करनी है चलीए तो सही चलो कि देखा तुमने वो जो लड़की आई थी कोशर देखे कितना खुश है उसे वो तो है लेकिन इस बात पर तू इतनी क्यों है रहान है है रहान नहीं हूँ मैं उसकी माँ हूँ इसलिए समझती हूँ उसके दिल की बात कोशर खुश इसलिए है कि वो जो लड़की आई है वो पड़ी लिखी है कोशर को भी पढ़ने लिखने का सोग है लेकिन तुम हो अरे तुम पजे इस तरह गुर को रही है मेरा गुरना तुम्हें बुरा लग रहा है जब लड़की कुमारी बैठी रह जाएगी तो सारी बस्ति तुम्हें घुरेगी उसके लिए कहां डुंडोंगे इस गाउं में पढ़ा लिखा लड़का वो तो कह चुकी है साधी करूंगी तो किसी पढ़े लिखे लड़के के साथ ताकि उसे पढ़ा सके तुम दोनों मा बेटी पागल हो कहां जाती पढ़ने है एक स्कूल था वो भी बंद हो गया अब इस वज़े से भी बंद हो अब उसके लिए नहीं हो सकता कि अपनी लड़की को मैं इतनी दूर पढ़ने भीजू तीन चार कोर्ष पे स्कूल है और जानती है स्कूल में लड़कों के साथ लड़के भी पढ़ते हैं तो क्या लड़कों के साथ पढ़ने से कोई रोग लग लड़की भी तो लड़कों के साथ पढ़ी है वो भी मुसल्मान है बहस मत करो मैं अपनी बेटी की बात कर रहा हूँ मैं अपने बेटी को पढ़ने के लिए इतनी दूर नहीं भेस सकता हूं जानती है वो स्कूल जो है हिंदू के इलाखे में फिर छड़ दिया हिंदू- मामला अगर कोई हिंदू लड़कियां आजाए तो क्या तुम उसके उपर अत्याचार करोगे विकार की बात मत कर मैं क्यों अत्याचार करने लगा तस तुम इसी तरह सोचो कि वो लोग भी अत्याचार नहीं करते तुम जो सोचते हो वो तुमारे दिमाग का फटूर है हाँ हाँ रगदो तुमारा नाम क्या है फातिमा मौमद अली साप की बेटी हो जी बहुत थ्यारी हो मौमा पड़ती हो श्राष्ममा मौमद साप की मौमद और रρι्ड़ती हो आपको कोई परिशानी तो नहीं हुई नहीं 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 ये गाउं ऐसा ही है और गाउं का खाना पानी पसंद आया आप लोगों को बहुत पसंद आया तुम चाहो तो अंदर मेरी बेटी के पास सो सकती हो यह जैसी तुमारी मर्जी ऐसे ऐसे आप अपना ही घर समझो जी शुक्रिया मैं अंदर फातिमा के पास सो जाओंगी एक बात पूछू चाचा हाँ पूछो फातिमा कहां पढ़ती है ना फात्मा नहीं पढ़ती नहीं पढ़ती पढ़कर क्या करेंगे गाउमी रहना एक बात बताओ चाचा आपको मैं भी राजस्थान की हूँ तुम राजस्थान की हो जी मेरी पैदाइश टोंक की है जब मैं बड़ी हुई तो मेरे नाना भी मुझे इसी तरह पढ़ने लिखने से रोकते थे अक्सा मेरे अब्बो को समझाते थे कि लड़कियों के लिए कुरान और घर की दीनी तालिम ही करेंगी शादी हो जाएगी फिर घर की जिम्मेदारियों में घर जाएगी फिर अब्बो मुझे पढ़ाना चाहते थे इसलिए चुप चाप उन्होंने मेरा स्कूल में दाखिला करवा दिया और नाना को पता चल गया अरे क्या करोंगी इसला पढ़ा लिखा करके लड़की Oh भुज़ा एंगे बच्च तो अंदर आ भुज़ा इंगे अ बेटी, तुम पढ़ना चाहती है? हाँ अबु, मैं पढ़ना चाहती हूं मैं बहुत पढ़ना चाहती हूं पिल्कुल मत गखावर, मैं तुम्हारे लिए अपना ट्रांसपर करवा लूगा ट्रांसपोर्ट कंपने की ब्रांच दिल्ली में है? मैं दुम्हें ले जाओंगा कि खुब पढ़ना है कि इस तरह अब मुझे दिल्ली ले आए और मेरी पढ़ाये लिखाई शुरू हो गए और नाना नाना वो कुछ दिन तो मुझे नाराज रहे पर उसके बाद उन्से भी नहीं रहा गया वो दिल्ली आए और मुझे लिपटकर धे सारी दुआये दि देख ये लखाई-लिखाई के खिलांफ तो हम भी नहीं है लेकिन हर जगा की अपनी रीत होती है और हर घर की अपनी मजबूरी हम ऑबाब बेटियां बया देते हैं फिर उनकी घर गिरस्ती शुरू हो जाती है अपने हां तो यही होता आया है यह तो ठीक है लेकिन जरूरी तो न के लिए स्कूल तो खोला था एक उस्तानी भी आई थी कुछ धन तक तो वो आएं और फिर तबादला करा कर चली गई चली गई तो और क्या करती बेचारी दूर से आती थी स्कूल में अकेली बैठी रहती थी हम लोग चाहे पानी भिजवा देते थे और एक दिन होनों ने आना बंद कर दिया फिर स्कूल का एक तरफ का छपर गिर गया तब से श्कूल एसे ही बड़ा हुआ है तो मतलब गाओं में पढ़ निल लिखने का चला नहीं है हाँ तुम यही समझ दो लड़कियों को पढ़ानी की परंपरा गाओं में नहीं है ये मैं मानती हूँ कि परंपरा हुआ करती है जिसका तालुक तहजीब से, संस्कृती से होता है लेकिन चचा कभी-कभी कोई गलत धार्ना भी तो परंपरा बन जाती है जिसे बदला जा सकता है आपने तो सुना ही होगा अरब में क्या परंपरा थी बेटियों की सूरत तक देखना गवारा नहीं करते थे वो लोग औरतों की कोई इज़त, कोई मर्यादा नहीं थी ये वहाँ की परंपरा थी तब उस परंपरा को अल्ला के नभी ने तोड़ा और औरतों को समाज में बराबरी का दर्जा दिलवाया इसलिए चचा जिससे समाज को नुकसान हो वो परंपरा बदली जा सकती है हाँ हम तो जाहिल लोग हैं मौलवी साहब ने कहा था कि औरतों को पर्दे में रखो और लाज शरम के साथ रखो अब एक बात बता कि इस्कूल जाने में शरम लिहास तो मैं नहीं मान सकती कि मौलवी साहब ने पढ़ने लिखने के लिए मना किया होगा हाँ मना तो नहीं किया पर्दे की बात कही थी जो हमने गाठ बांद ली और लड़कियों को घर में रहने दिया अब आप उनसे पूछेगा तो वह आपको पर्दे के बारे में भी समझा देंगे लो महर अली भी आ गए अब तुम इनहीं से पूछ लो हम कभी गलत नहीं कहते असलाम अलेकुम अलेकुम असलाम आये महर अली बाता रही है अच्छा तुम भी बेटियों वाले हो माफ किज मैं जरा अंदर जाता हूं आप लोग बात किजिए हाँ हाँ जाओ बिटा तुम शहरी लोगों के पास करने के लिए तो बहुत कुछ काम है बेटियों की क्या बात निकलाई ये लड़की कहती है कि हम अपनी बेटियों को न पढ़ा कर अच्छा नहीं कर रहा है यार यह फि बढ़ा है कि इल्म बहुत जरूरी है हां मौल्म साब यह कहते है ज्न नहीं तो इनसान नहीं जी उन्होंने ये भी कहा होगा कि इज्ञान और तो प्लिए भी ज़रूरी है यह तो हमने ध्यान नहीं दिया इल्म लड़कियों के लिए भी जरूरी है एक बात बताएए अगर मैं आपकी बेटी होती और कोई आपसे पूछता तो क्या ये बताते हुए आपको खुशी नहीं होती कि आपकी बेटी कॉलेज में पड़ती है कभी आपने अपनी बेटियों से पूछा कि वो पढ़ना चाहती है या नहीं आप नमास के लिए जा रहे हैं इमाम साहब से पूछिए का कि इन कितना जुरूरी है और तों की पढ़ाई लिखाए खास तोर से जुरूरी है क्योंकि वो खांदान चलाती है घर चलाती है बच्चों को तर्वियत देती है एक अच्छा इंसान एक अच्छा शेहरी बनाती है माफ कीजेगा मैं तो काम से आई हूं और फिर चली जाओंगी लेकिन हर माबाप को अपने बच्चों के बारे में सोचना चाहिए अल्ला के नभी का कहना है कि बच्चों को जिंदा रखने और पड़वान चड़ाने के लिए माबाप से जो बन पड़े उन्हें करना चाह है कि कहा तो यहां तक गया है कि इल्म हासल करो मा की गोज से कबर तक यह मैं नहीं कहती कुरान में हदीसों में शास्त्रों में कहां गया है कि इल्म हादी बड़े लादी बड़े प्रादी बड़े बड़े है हाँ जरीना तुमने ठीक ही कहा हर बाप अपनी संतान की सुखी जीवन और भविश्य के सपने देखता है लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं कि वो चाते हुए भी कुछ नहीं कर पाता अब तो हम इसे एक बाप की मजबूरी समझ लो या इमान की कमजोरी वा जे हूा तुमने दोड़ा virtuelik कोन दों पाते ही शुव हम आता कर दोड़ा लो मृ ऑल़ा नहीं हमें ऍछी जीवन दोड़े शुमने तुमने पतुमने आता है रहाह कर दो को चराते हैं कि प्.'' हुआ हाँ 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 यह मेरी मां है असलाम अलेकों जीति रहो थातिमा के पापू ने तुम्हारे बारे में बताया हुआ जब भी अंदर आता है तुम्हारी ही तारीव करता है कह रहा था कि लड़की बहुत समद्दार है गोलिज में पढ़ती है लेकिन देन दुनिया की ख़वर रखती है दीदी बैठो ना हाँ हाँ देती बैठ तो तुम्हारे गुन गाते नहीं थकती कह रही थी कि तुम् तुम्हारे साथ घुन मिल जाएगी तो तुम्हारे साथ घुन मिल जाएगी तो तुम्हारा दिमाग चाड़ जाएगी तुम्हारे साथ पर देखना पसंद करती हो वह समचार पढ़ने वाली को समचार पढ़ने वाली को जी उसे क्यों पसंद करती हो वह बहुत अच्छा बोलती है समझा समझा कर और फिर बाद में जब मुस्कुराती है तो बहुत अच्छी लगती है नमस्कार आज के मुखे समाचार हैं विधर्ब में किसानों की मौत पर शोक मनाते युबक दिल्ली पहुँचे हाई कोड के अतिक्रमण के फैसले से सरकार ने चिंता जताई जम्मो कश्मीर में बढ़ते आतंकवात को लेकर आज राजसानी में उच्छ स्तरिये बैठक हुई और अंत में भारत पाकिस्तान के बीच खेला गया टेस्ट मैच ड्रॉ हुआ अब समझा रिस्तार से क्या हो गया तुम्हें कुछ नहीं मैंने पूछा तुम न्यूज लीटर बनना चाहती हो क्या मैं बन सकती हूँ क्यों नहीं लेकिन मैं तो पड़ी लिखी ही नहीं हूँ तो क्या हुआ तुम पढ़ना लिखना अब शुरू कर दो चची आप फातिमा को पढ़ाते क्यों न चाहती है पढ़ाना तो मैं भी चाहती थी जब ये पैदा हुई तो इसके बापू ने कहा भी था कि इसे खुब पढ़ाएंगे लिखाएंगे तो फिर क्या हो गया जा बैटी अपनी दिदी के लिए कपचाय बना के लिए जी जा यह बात इसके सामने नहीं बताना चाहती थी इसके पापू की मजबूरी है कैसी मजबूरी जा बताओ बैटी है तो घर की बात असल में इसका ताया इसके साथ अपने बेटे की साधी करवाना चाहता है जब कि वो लड़का कुछ काम नहीं करता सारा दिन आवारा और मारा मारा फिरता है कभी बीका ने तो कभी दिल ली तो इसमें क्या परिशानी है? आप मना कर दीजिए फात्मा के पापू पर उधार है उसका बड़ा भाई पैसे वाला है उसकी मदद करता रहता है बहुत गुस्से वाला है फात्मा के पापू उससे अतना दबता है कि उसके सामने अपना मुन ही खोलता लेकिन चची, इन बातों से फातिमा की पढ़ाई लिखाई का क्या तालोग? इसका ताया नहीं चाहता कि ये पढ़ाई लिखाई करें, उसे तो अनपढ़ वहुच ही है हेरत है, इस सोच की लोग अभी इस समाज में मौझूद है लेकिन चची, आप ये तो देखिए कि फातिमा पढ़ना चाहती है अब हम क्या करें, तुम ही बताओ चची, आप सिर्फ कर्स के वज़े से अपनी बेटी को जीते जी मार रही है मैं जानती हूँ कि कर्स एक जानलिवा बोज है लेकिन मैं फातिमा को मरने नहीं दूँगी अगर मैं एक फातिमा को बचा सकी तो मैं समझूगी कि मेरी पढ़ाई लिखाई बेकार नहीं गई ये मेरा बादा है, फातिमा जरूर पढ़ेगी सलामत खूलेंगे हर घर के दर दरीचे गर लगाएंगी कामियावी हमें भरोसा है, हमें यकी है